तो चलिए हम लोग एक और क्वेश्चन को देखते हैं, इस क्वेश्चन को समझते हैं। ये एक आपका फ्रैक्शन का क्वेश्चन है और इसमें हमको इसका सम निकालना है। तो देखिए इस क्वेश्चन को कैसे करेंगे इस तरीके के क्वेश्चन को सॉल्व करने के, क्योंकि अगर बेसिक तरीके से अगर इसको सॉल्व करने चलेंगे तो ये थोड़ा सा डिफिकल्ट हो सकता है। तो इसको थोड़ा सा हम ट्रिकी, ट्रिक के मेथड से सॉल्व करेंगे ताकि इजी हो हमारे लिए सॉल्व करना इस तरीके के प्रॉब्लम्स को। इसमें देखिए इस प्रॉब्लम को कुछ इस तरीके से हम लिख सकते हैं, one plus eleven plus triple one plus four times one, इसको अलग लिख लीजिए, प्लस करिए, दूसरी जो वैल्यूज है one by two plus one by two plus one by two plus one by two, इसको अलग लिख लीजिए। तो बस अब सिंपल क्या करना है, इसका सम कर देना है, कितना हो जा रहा है देख लीजिए, one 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 add कर लेते हैं। ये हो गया कितना फोर, ये कितना हो गया थ्री, ये कितना हो गया टू, और ये कितना हो गया आपका वन, वन टू थ्री फोर। यहाँ से कितना बन के आया, ये बन के आया आपका वन, और ये बन गया आधा और आधा वन, फिर वन वन मिलके आपका कितना हो गया टू, ठीक है, और ये टू इसमें जोड़ दीजिए तो कितना आंसर आ गया वन टू थ्री और सिक्स। तो इस तरीके से इसका आंसर कौन सा हुआ, one two three six, option A is the correct. ठीक है, तो इस तरीके की प्रॉब्लम्स को ऐसे भी डील कर सकते हैं, अच्छे तरीके से सॉल्व कर सकते हैं, बहुत ईजी होगा और, और गलती करने के चांसेस जो है एकदम कम होंगे। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.